कितने ही ऐसे भय प्रतिदिन व्यक्ति के साथ जुड़ते हैं जिनका कोई अस्तित्व नहीं होता। इधर उधर से हम कोई चर्चा सुनते हैं, उसके ऊपर अपना मंथन लेकर आते हैं, वो मंथन चिंतन की ओर नहीं जाकर चिंताओं की ओर बढ़ता है और इन चिंताओं के बाद में व्यक्ति अपनी रातों की नींद उड़ा देता है। इन चिंताओं के साथ में अपने अस्तित्व को इतना गहराई से जोड़ देता है कि अपनी क्षमताओं पर ही प्रश्न चिन्ह लगाता हुआ घूमता है। राहु और केतु ठीक इसी तरह से व्यक्ति की अंतर चेतनाओं को प्रभावित करते हैं, या यूं भी कह सकते हैं कि राहु जहां व्यक्ति की सबकॉन्शियस अप्रोच के ऊपर इम्पैक्ट को रिफ्लेक्ट करते हैं, तो वहीं केतु की स्थितियां भ्रम के आधार के साथ में जीवन को गतिमान करती है। आसक्ति और विरक्ति का खेल लगातार जीवन के भीतर चलने वाला होता है। 12 अप्रैल 2022 वो तारीख जहां 18 महीनों की वक्रगत निरंतर चलती हुई यात्रा को पूर्ण करके ये दोनों ही प्रमुख छायावादी पापी ग्रह वृषभ और वृश्चिक राशि स्थान से अपने संचरण को पूर्ण करके मेष और तुला राशि स्थान में प्रवेश करने वाले हो जाएंगे। तो जब ये दोनों ही प्रमुख ग्रही व्यवस्था के आधार परिवर्तन की ओर होंगे तो कन्या राशि के जातकों के लिए किस तरह की फल सूचनाएं सम्मुख निकल कर आती है, इसका संपूर्ण और समग्र चर्चा वृतांत लेकर हम आप सभी के सम्मुख यहाँ हाजिर और उपस्थित हैं। जब भी कोई अन्य प्रमुख तारा ग्रहों की व्यवस्थाएं या फिर दृश्यमान ग्रहों की व्यवस्थाएं परिवर्तित होती है, यानी सप्तग्रही व्यवस्था की हम चर्चा कर रहे हैं इन दो प्रमुख ग्रहों को छोड़कर, तो ऐसे में व्यक्ति संभावनाओं को खोजता है। परंतु जैसे ही राहु और केतु परिवर्तन की ओर जाते हैं, व्यक्ति सावधानियों के साथ में चलने का प्रयास करने वाला होता है और इन्हीं सावधानियों के साथ में हम कैसे जीवन को नयापन दे सकते हैं ये भी समझने का प्रयास करता है। विशेष बात यह है कि कन्या राशि के जातकों के लिए जब हम ये चर्चा कर रहे हैं तो राहु और केतु के आधार को तो हमने दर्शाया ही है, इसके साथ में ही शनिदेव के आधार को भी यहाँ पर हमने दर्शाया है। इसके पीछे वजह यह है कि 29 अप्रैल 2022 से 12 जुलाई 2022 और उसके बाद 17 जनवरी 2023 से ही महान्यायाधिपति शनिदेव स्वयं के मूल त्रिकोण के साथ में चलने वाले होंगे और एक तरह से तीसरी दृष्टि से अपने नीचस्थ राशि स्थान जहां राहु निरंतर वक्रगत आधार पर चलायमान रहेंगे, अपनी दृष्टि निक्षेपण को रखने वाले होंगे। राहु और शनिदेव दोनों की ही दृष्टि यहाँ द्वादश भाव पर भी रहने वाली होगी उस समय अंतराल में, जो कि सूर्य देव का राशि स्थान है। तो ऐसी स्थितियों में किस तरह की फल सूचनाएं द्वादश भाव के साथ रहेगी, ये भी एक प्रमुख चर्चा जनित विषय है।
सर्वप्रथम आप ये देखिएगा कि जो राहु की स्थितियां यहाँ नवम भाव के साथ में चल रही थी, जो बारंबार भाग्य को संदेह मिल रहा था, हायर एजुकेशन के साथ में एब्रप्ट अप्रोच में नेगेटिविटी निकल कर आ रही थी, अनुभव उतना बेनिफिट नहीं दे रहे थे जितनी आवश्यकता होती है। ये एक तरह से नकारात्मक स्थिति थी जो भाग्य भाव के साथ में राहु की जुड़ी हुई थी, परंतु जैसे ही राहु अष्टमस्थ प्रवेश करेंगे स्थितियां परिवर्तनशीलता के साथ में सम्मुख आने वाली हो जाती है। तो काफ़ी हद तक अब जो भाग्य के साथ में आपको निरंतरता नहीं मिल पा रही थी, वहां पर पॉजिटिव इंडिकेशन आपके साथ राहु जैसे ही यहाँ अष्टम भाव में प्रवेश करेंगे तो ऐसे स्तर पर जो अज्ञात भय होते हैं, जो हिडन प्रॉब्लम्स होती है, जिनका आधार जीवन में दूर दूर तक भी नहीं था, कहीं पर कोई बहुत पहले मिस्टेक हुई थी, कहीं पर पहले कोई संबंध की स्थितियां रही थी, कहीं पर भी कोई भी ऐसे वैचारिक मतभेद रहे थे जो आज गौण हो चुके हैं, वो मानस पटल पर पुनः अपनी जगह को अंकित करने वाले होते हैं और वहीं से व्यक्ति अपने भय के स्वरूप को सामने लेकर आता है। स्पष्ट अर्थ यही है कि राहु की जो ये स्थितियां अष्टम भाव में मंगल के राशि स्थान में प्रवेश करने वाली होंगी, तो ऐसे स्तर पर आप अपने भीतर ऐसी स्थितियों को जगह देने से बचिएगा जो बहुत पहले गौण हो चुकी है। ऐसे भय व्यक्ति को कहीं पर भी पहुंचाते नहीं है। इस स्थिति से सावधान रहकर आपको चलने का प्रयास करना चाहिए। और वहीं पर रिसर्च संबंधी कामकाज में आप बहुत आगे बढ़ चुके हैं, अब लगने लगता है कि ये मेहनत सारी ही व्यर्थ गई, हम कहीं पर भी पहुंचने वाले नहीं हैं। ये प्रयास अविश्वास लेकर आ चुके हैं कि अब कोई भी तरीके की जो तारतम्यता है वो रिसर्च संबंधी कामकाज के साथ में नहीं मिल सकती। कई बार व्यक्ति को लगने लगता है कि कन्वेंशनल अप्रोच के साथ में हम जो भी खोजबीन कर रहे हैं, बियॉन्ड कन्वेंशन हम किसी भी प्रोडक्ट के साथ में रिसर्च कर रहे हैं। ऐसी स्थितियों में जब भी राहु अष्टमस्थ प्रवेश करते हैं, मंगल के राशि स्थान में होते हैं, शनिदेव से दृष्टिगोचर स्थितियों का आधार अपने साथ लेकर चलते हैं, तो ये स्पष्टता निकलकर आने वाली हो जाती है कि भ्रम और भय का मिश्रित स्वरूप यहां निराशाओं को जन्म देता है। जो आपने इतनी मेहनत की है वो व्यर्थ नहीं जाए, ये प्रयास आप बारंबार अपने साथ रखने का प्रयास करते चले जाइएगा। और साथ ही साथ में ये विश्वास रखिएगा कि राहु की जो ये पोजीशन है, जैसे ही आप अपनी सबकॉन्शियस से फियर हटाने वाले हो जाते हैं, एक क्लियर रिफ्लेक्शन को भी देने वाली होती है। और जो व्यक्ति के भीतर की रिबेल है, जो विद्रोह की प्रवृत्ति है, वो सामने निकल कर आती है और उस कार्य की पूर्णता की ओर भी व्यक्ति विशेष को लेकर जाने वाली होती है। ये एक ताकत आप अपने साथ में बनाकर रखने का यहाँ प्रयास जरूर करते चले जाइएगा। शनिदेव की जो दृष्टि यहाँ राहु पर रहने वाली होगी, अपने नीचस्थ राशि स्थान पर रहने वाली होगी, नर्व्स को रिलेट करते हुए प्रॉब्लम और साथ ही साथ में जो यहाँ पर स्टमक को रिलेट करते हुए प्रॉब्लम्स रही है, उससे भी आपको काफी हद तक सावधान रहने का प्रयास करते चले जाना चाहिए। इसी के साथ कोई भी ऐसा निर्णायक कामकाज है जो विदेश संबंधी स्थितियों के साथ में जुड़ा हुआ है, इसमें जो यहाँ 12 अप्रैल से लेकर 29 अप्रैल तक का समय अंतराल है, इसके बाद जो 12 जुलाई से लेकर जो 17 जनवरी 2023 तक का समय अंतराल है, इसे अति महत्वपूर्ण कहा जाएगा, क्योंकि शनिदेव का दृष्टि निक्षेपण उस समय द्वादश भाव पर नहीं रहेगा, राहु का दृष्टि निक्षेपण यहाँ द्वादश भाव पर रहने वाला होगा। जब भी व्यक्ति लगातार कोशिशों के साथ में होता है और स्वयं को ये कहता है कि एक बार पुनः विश्वास के साथ में प्रयास करके देखते हैं, वहीं से राहु सफलता के सिरों को भी यहाँ अंकित करने वाले हो जाते हैं। जब व्यक्ति भीतर के विद्रोह से विजय प्राप्त कर लेता है, जब व्यक्ति भीतर के संशय को पूर्णतया समाप्त कर देता है, जब व्यक्ति भीतर की निराशाओं के भाव से लड़ने की ताकत प्राप्त कर लेता है, वहीं पर राहु व्यक्ति को एक अलग आभा दिखाने वाले होते हैं, एक अलग ताकत देने वाले होते हैं। जो सोच लगातार चिंताओं के साथ में व्यय हो रही थी, कहीं पर भी मानस पटल पर सकारात्मकता नहीं थी, जब हमने एक बार अपने द्वंद्व के साथ में स्थितियों को स्वीकार किया, मन के भीतर से ऐसे भय हटाए, जो भी विदेश संबंधी आधार हैं वहां राहु की ताकत तीव्रता आपके लिए एक अलग समग्र चिंतन को सम्मुख लेकर आने वाली हो जाती है। और आप ये भी देखिएगा कि जो 29 अप्रैल से 12 जुलाई तक का समय अंतराल है, 17 जनवरी 2023 वो तारीख रहेगी जहां शनिदेव अपने मूल त्रिकोण में निरंतर क्रम के साथ चलने वाले होंगे। वहां पर जो ये समय है आपको स्थिरवादिता से थोड़ा सा दूर रखेगा। आपने अपने शहर से दूसरे शहर में किसी भी कामकाज की शुरुआत की, किसी भी और प्रोजेक्ट की ओर आप गए, इसके बाद में जो निरंतर तौर पर आपके संघर्ष चल रहे थे, उस संघर्ष से मुक्ति के जो मानक मिलने चाहिए उसमें थोड़ा सा समय लगता है। इस एक बात को अपने साथ आप अंकित करके जरूर रखिएगा। राहु स्वयं शनिदेव वत फल करते हैं और शनिदेव अपने मूल त्रिकोण के साथ में रहकर जब सूर्य के राशि स्थान को देखने वाले होंगे, इस आधार पर 29 अप्रैल से 12 जुलाई के मध्य एक्सपोर्ट संबंधी किसी भी कामकाज के साथ में आप अपने जीवन के हस्तक्षेप को बढ़ाना चाहते हैं, वहां पर भी आपकी ताकत बढ़ती चली जाएगी, इसमें कोई भी दुविधा नहीं है।
आप ये देखिएगा कि केतु यहाँ द्वितीय भाव के साथ में पराक्रम से जब निकलेंगे तो आपके पराक्रम में थोड़ी सी कमी आ सकती है, इस बात से हम इनकार नहीं करेंगे। हालांकि जो शनिदेव का दृष्टि संबंध है वो पुनः पराक्रम को ताकत देने वाला होगा, परंतु केतु यहाँ सेकंड हाउस में है। एक बात आप गौर कीजिएगा कि केतु की यदि आपको महादशा या फिर अंतरदशा चल रही है और केतु जब ऐसे परिवर्तन के साथ में हो, आपके गोचर में द्वितीय भाव के साथ हो, आपने कोई भी ऐसा कार्य किया है जहां वेग अप्रोच है, जहां भ्रम है, मालूम नहीं है कि सफलता यहां से है भी या नहीं, वहीं पर केतु आपके लिए आकस्मिक लाभ की स्थितियों को लेकर आते हैं। वहां अपनी विरक्ति के साथ आप चलने से बचें। क्या होगा, कैसे होगा, ये बाद में देखते हैं, जो अभी सामने है उसकी पूर्णता को लेकर चलते हैं। ये ताकत आप अपने साथ बनाकर रखें। आपकी वाणी आपके शीर्षस्थ आधार को निर्मित कर रही है। शुक्र के राशि स्थान में चलायमान रहने वाले केतु की ये पोजीशन, क्योंकि केतु संस्कृत में ध्वज के पर्यायवाची हैं, ऐसी स्थितियों में आपके लिए यहां बेहतरी निकल कर आने वाली हो सकती है। आर्थिक धन लाभ की स्थितियों से हम बिल्कुल भी इनकार करने वाले नहीं होंगे। और आप ये भी देखिएगा कि पारिवारिक जनों के साथ छोटी छोटी बातों में विद्रोह के आधार आप यहां लेकर आने से पूर्णतया बचने वाले रहें। और वाणी जब आपको यहाँ ताकत के साथ लेकर चल रही हो, वाणी एक अलग कन्विंसिंग पावर दे रही हो, तो ये समझ कर चलना चाहिए कि जो हम कह रहे हैं और जो हम कर रहे हैं उसमें एक समानता मौजूद है। कई बार व्यक्ति को एक ऐसी टास्क ऑर्गेनाइजेशन में दी जाती है, बिजनेस के साथ में कोई व्यक्ति विशेष ऐसी एक टास्क के साथ में जुड़ता है जो लगभग असंभव नजर आती है, परंतु व्यक्ति अपनी अंतर चेतनाओं के मार्फत एक ही बात को कहने वाला होता है कि इस कार्य की पूर्णता के साथ हम चलने वाले होंगे और वहीं से सारी ही स्थितियों को हम बदल कर रख देंगे। ये ताकत केतु के साथ आपके लिए बनी हुई, इससे हम बिल्कुल भी इनकार करने वाले नहीं है। आप ये भी देखिएगा कि जो केतु का दृष्टि संबंध यहाँ अष्टम भावस्थ आधार पर रहने वाला होगा, हिडन प्रॉब्लम्स उजागर हुई, आपने उसके ऊपर वर्क किया तो उसके सॉल्यूशन का बेस भी लगातार आपको मिलने वाला हो सकता है। कोई भी डाउटफुल अप्रोच यहाँ पर आपके लिए नहीं है, ये स्पष्टता अपने साथ रखें। और राहु के दृष्टि संबंध की यदि हम चतुर्थ भाव के साथ में चर्चा करते हैं तो ये गौर करने लायक बात रहेगी कि भूमि संबंधित कामकाज में आपके लिए हल्के फुल्के अटकाव सामने निकलकर आने वाले हो सकते हैं। जिस भी कार्य के साथ में आपने भूमि संबंधित आधार को देखा है, लग रहा था कि पूर्णता निकल कर आ सकती है, परंतु वहीं से हमको किसी व्यक्ति विशेष के द्वारा ये सुझाव मिलता है कि आपका निवेश गलत है, आप संभलो। वहीं पर हम खुद को भयाक्रांत कर देते हैं, खुद की कैलकुलेशंस के साथ में थे और ऐसे भय से यहाँ संभलने की आवश्यकता है। इस वजह से भूमि संबंधित निर्णय में थोड़ा सा समय लगाएं, परंतु आगे बढ़ने का प्रयास जरूर करें। और यहाँ जो माता के साथ संबंधों में हल्के फुल्के तौर के ऊपर गफलतें निकल कर आ रही थी, उससे भी आपको यहाँ बचने की जरूरत रहेगी। विद्रोह की प्रवृत्तियों से संभलना आवश्यक। हालांकि जो भी महानुभाव सर्विस इंडस्ट्री संबंधी कामकाज के साथ में जुड़ाव रखते हैं, जो भी महानुभाव यहाँ पर औषध विज्ञान संबंधी कामकाज के साथ में अपनी स्थितियों को लेकर चलते हैं, उनके लिए बेहतरी के सरोकार सम्मुख निकलकर आने वाले हो सकते हैं। इससे हम बिल्कुल भी इनकार करने वाले नहीं होंगे। आप ये भी देखिएगा कि हृदय संबंधी जो रोग लंबे समय से ग्रसित रहे थे, आपने प्रॉपर बेस के ट्रीटमेंट के साथ में खुद को लेकर चलना शुरू किया, अब आप रेगुलर बेसिस की एक्सरसाइज आदि के साथ में हैं और जो भी एक तरह से स्वयं को आप स्थिरगामी कर रहे थे वो बढ़ोतरी होती चली जा रही है। परंतु कोई व्यक्ति विशेष मिलने आता है, एक उदाहरण है, और वो नकारात्मक करके चला जाता है, वहीं से व्यक्ति की सबकॉन्शियस में फियर पैटर्न लगते हैं। ऐसे लोगों से दूर रहने की आवश्यकता है, ऐसी चर्चाओं से स्वयं को दूर रखने की पूरी पूरी आवश्यकता है। इस एक बात पर आप गौर करते चले जाइएगा। और जो ये छायावादी पापी ग्रहों का आधार है, एक और बात को बारंबार आपके सम्मुख रखने वाला होता है कि आप जहां निरंतर शिव उपासना के साथ में चलने वाले होंगे, अपने भीतर के भय को समाप्त करने वाले आधार भी यहां आप बनाते चले जाएंगे, इसमें कोई भी इनकार नहीं। चंद्रशेखर अष्टकम के पाठ के साथ में यदि आप यहां शुरुआत करने वाले होते हैं, स्थिरता के आधार आपके लिए बनने वाले हो सकते हैं। शिव उपासना का कोई भी और अन्य मानक आप अपने साथ जोड़ते हैं तो आप देखिएगा कि मन के भीतर के भय समाप्त होते चले जा रहे हैं। पुनः निवेदन है कि नर्व्स को रिलेट करते हुए इश्यूज से सावधानी रखें। यहां आकस्मिक आलस्य आपके साथ पनपने वाला हो सकता है, उससे भी संभलने की पूरी पूरी जरूरत आपके लिए रहने वाली होगी। ये एक निवेदन। विदेश संबंधी कार्यों के साथ में कोई भी ऐसा एब्रप्ट डिसीजन लेने से बचिएगा जो आपके लिए हितगामी नहीं है। लोगों के बहकावे में आकर ऐसे डिसीजन से संभलना बेहद जरूरी रहेगा। तो ये था कन्या राशि के जातकों के लिए राहु और केतु के परिवर्तन का समग्र चर्चा वृतांत। हम ऐसी ही चर्चाओं के साथ निरंतर हाजिर होते रहेंगे। धन्यवाद और कोटिशः आभार।